तो नमस्कार साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर। तो साथियों, जैसे कि आप लोगों को पता है कि pradhanmantri aawas yojana ग्रामीण के अंतर्गत जो कार्य है वो शुरू हो चुकी है, जिसको लेकर मैंने आप लोगों को पिछले काफ़ी वीडियोज़ में अपडेट भी दिए हैं। दोस्तों, यहाँ पर मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा स्पेशली जो है pm awas yojana ग्रामीण दो हज़ार बाईस तेईस के अंतर्गत जो पहली फेज़ का जो कार्य है दोस्तों, यानी कि जो पहला फेज़ का कार्य है दोस्तों, उसे ही सिर्फ शुरू किया गया है। इसको लेकर जो टारगेट है वो स्टेट लेवल पर जो लाभार्थियों के चयन प्रक्रिया को करते हुए जो टारगेट है दोस्तों उसे भी फिक्स किया गया है। लेकिन दोस्तों अभी तक pradhanmantri aawas yojana ग्रामीण के पोर्टल पर जो टारगेट है उसे अपडेट नहीं की गई है। रजिस्ट्रेशन सभी स्टेट्स के जो ब्लॉक के अंतर्गत जो कार्यालय है उसके अंतर्गत रजिस्ट्रेशन प्रोसेस को की जा रही है और दोस्तों वहीं से लाभार्थियों का जो है चयन भी किया जा रहा है। यहाँ पर दोस्तों मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि सभी राज्यों के अंदर जो है योजना चलाकर लाभार्थियों को चयन किया जा रहा है दोस्तों। और इसी के तहत जो है उदाहरण के तौर पर मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि झारखंड में आपकी योजना आपकी सरकार आपका द्वार करके एक योजना चलाया जा रहा है और जिसी के, जिसके तहत दोस्तों pm awas yojana ग्रामीण के नए लाभार्थियों का रजिस्ट्रेशन भी किया जा रहा है। इसी प्रकार से सभी राज्यों में इस तरीके के योजना चलाते हुए दोस्तों लाभार्थियों का पहले तो चयन किया जा रहा है और उसके बाद दोस्तों ब्लॉक कार्यालय में सभी लाभार्थियों को जो है पंजीकृत की जा रही है और उसी के आधार पर लाभार्थियों को, लाभार्थियों का वेरिफिकेशन करते हुए pm awas yojana ग्रामीण के पोर्टल पर नाम भी जोड़ा जा रहा है। जो दोस्तों देख सकते हैं अभी तक दो लाख बत्तीस हज़ार दो सौ तिरासी जो दो हज़ार बाईस तेईस के अंतर्गत लाभार्थियों का नाम जो है अब जोड़ा जा चुका है। सभी राज्यों की सूची देख सकते हैं कि कौन से राज्य में कितने लाभार्थियों का नाम जोड़ा गया है। सबसे ज़्यादा नाम जो है दोस्तों अभी तक उत्तर प्रदेश में ही सिर्फ अकेले एक सौ एक लाख छियासी हज़ार एक सौ बहत्तर लाभार्थियों का नाम जोड़ा जा चुका है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा ये जो है फेज़ दोस्तों पहला फेज़ का कार्य है, इसीलिए आ, कम लाभार्थियों का नाम जोड़ा जा रहा है। लेकिन जैसे ही दोस्तों सेकंड फेज़ का कार्य शुरू होता है जो कि नवंबर के नवंबर के बीस तारीख के बाद दोस्तों उसका काम शुरू हो जाएगा।
नवंबर।
जैसे ही सेकंड फेज का काम शुरू होता है तो बहुत अधिक मात्रा में लाभार्थियों का नाम pm awas yojana ग्रामीण के पोर्टल पर जोड़ा जाएगा और सभी लाभार्थियों को जो है इस योजना का लाभ दिया जाएगा। तो साथियों अगर आप लोगों को जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और इस प्रकार के और भी जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।